है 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 स्वागत आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल स्कूल टूशन गुरुजी में आज हम बात करें वक्षीट फाइव की जो कि 14 जुलाई के लिए जारी की गई है क्लास नाइंद की साइन सब्जेक्ट से लिटी वक्षीट है यहां बच्छे अपने नाम लिखेंग सब्सक्राइब के अज्याक बारे में बताया गया है उसकी माँ बैटी बाते कर रही है है कि उसे डाल में नहीं हो रहा है Hallad वह सारी चीजीजह नहीं हो रही है तो इन सब के बाद उसे यह याद आता है कि दिली में एक समय ऐसा भी था जब पूरा का पूरा दिली स्मोग से ठक गया था तो उसे क्या है पता चलता है कि जो एर पॉलूशन एक बहुत ही इंपोर्टेंट मैटर है जिसे हमें हर वक्त माइड में रखते हुए ध्यान से सौल करने की कोशिस करनी चाहिए अब जब हम बात करते हैं एर पॉलूशन की तो एर पॉलूशन में सबसे पहली चीज़ आती है कि एर पॉलूशन है क्या तो एर जब कॉंटेमिनेटिट हो जात इस वह पार्टिकल्स जो तेल के जलने पर इधर उदर किसी डस पार्टिकल के तुरू उड़ते हैं बचो अब कुछ चीजें या कुछ बातें हैं जिससे हमें पर चलता है कि किस किस चीजों से एर पॉलुशन होता है जैसे कि आपके इसमें दिखाया गया एर पॉलूटें जो मेन आती है बछोट्यों स्मॉग किया है एसमोग क्या है एक ठीक लियुर ऑफ पर्टणष में बनती विंटरे फॉग और स्मॉख मीलने से इसी कॉछ क जुए आप यहां पर यह स्मॉख की पिक्चर है यह ज्यूंध बटा रहिए कि कैसी कैसी पिक्चर अब ज़रा बात एर पॉलुशन और दूसरा है एयर पॉलुटेंट चलिए बच्छो देखते हैं एडिए पॉलुशन क्या है कॉंट्मिनेटर एडिदी हो जाए और अन्वांटेट सबस्टांस उसमें आ जाएं जो की हार्फिलो बौथ लिविंग और लॉन्विंग लिए तो कहलाती है एर पॉलुशन और अगर उस एर पॉलुशन को क्रियेट करने वाले यानि कि एर को कोंटेमिनेट करने वाले सब्स्टांसिस को एर पॉलुटेंट कहते हैं जैसे कि ऑक्साइड ऑफ कार्बन सल्फर नाइटोजन डस पार्टिकल पॉलुशन यह सब बच्चो चली आगे दिखते हैं फिर वाट आर्दी कॉज़ेस ऑफ एर पॉलुशन तो बहुत सारे कॉज़े है एर पॉलुशन के मेली आप देखे तो यहीं लिखने लिखिए फैक्ट्री से जो धुआ निकलता वह फायर वोड या कॉडं के की बर्निंग होती है वह वैकल्स का एमिशन होता है वह ठीक है बच्चो चली आगे बढ़ते हैं अब बात आती है वाट इस्मोग तो इस्मो इस्मोग ठीक है बच्चो अगला कुशन देखते हैं अगला कुशन है सबसे पहला क्या कर सकते हैं कि हम अपने जो परसनल वैकल्स हैं उन्हें छोड़ करके पब्लिक ट्रांसपोर्ट का उप्योग करें जैसे की बस हो गया मैट्रो हो गया ट्रेन हो गया इन सब का उप्योग करें दूसरा क्या कर सकते हैं बच्चो क्लीन और ग्रीन फ्यूल का यूज़ कर सकते हैं जैसे की बायो डीज हैं हमारे जो वेकल्स हैं उन्हें नियमित तौर पर सर्विसिंग वगएरा करवाएं उनका रख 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 वच्छी तरीके से करें तो भी एर पॉलुशन कम होगा चौथा क्या कर सकते हैं बच्छो कई सारी चीजे कर सकते हैं इस तरह की एक टैक्निक यूज कर सकते हैं तो य चीजे हो सकती है तो पहली चीज क्या है कार पुलिंग वगएरा इस तरह की किसी रिसोर्स का यूज किया जाए दूसरी चीज क्या है हमारे जो वेकल्स हैं उनका इस्तमाल मिनिमम किया जब जरूत हो तो ही इस्तमाल किया जाए और उनका रख रख रखाव काफी अच्छा क किया जाए यानि कि वो पॉलूशन ना फिला इस तरह की कोशिस की जाए बचो तो बच्चो यह होगी आपकी वक्षीट कंप्लीट और वीडियो भी आशा करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब करें